Ranbir Kapoor अपने फैंस को जल्द ही देंगे खुशखबरी। संजू जैसे बड़े हिट देने के बाद अब एक बार फिर करेंगे rajkumar hirani के साथ काम। आखिर क्या है पूरी खबर, आइए जानते हैं। बॉलीवुड अभिनेता रणबीर कपूर बीते काफी समय से सिनेमा से दूर हैं। रणबीर के फैंस उनकी फिल्म पर्दे पर देखने को तरस रहे हैं। रणबीर कपूर दो हज़ार अठारह में आई फिल्म संजू में नजर आए थे। इस फिल्म को फैंस ने काफी पसंद किया था। अब रणबीर कपूर ने एक और फिल्म को साइन कर लिया है। रणबीर कपूर बॉलीवुड के उन कलाकारों में से एक हैं जो बहुत ही खूबसूरती के साथ पर्दे पर अपने हर एक कैरेक्टर को जीते हैं। रणबीर कपूर के पास इस वक्त दो बिग बजट फिल्में ब्रह्मास्त्र और शमशेरा है, जो काफी लंबे समय से अटकी पड़ी है। इन दोनों फिल्मों के रिलीज का कुछ भी पता नहीं है। ब्रह्मास्त्र की रिलीज डेट कोरोना के कारण से बदल चुकी है। अब खबरों की माने तो रणबीर के हाथ एक और फिल्म लग गई है। पिंकविला की खबर के अनुसार रणबीर कपूर ने अपनी अपकमिंग फिल्म के लिए डायरेक्टर rajkumar hirani संग हाथ मिलाया है। रणबीर इससे पहले हिरानी के साथ संजू फिल्म में काम कर चुके हैं। इस फिल्म के लिए रणबीर को बेस्ट एक्टर का फिल्म फेयर भी मिला था। इतना ही नहीं, सोर्सेस के मुताबिक rajkumar hirani ने रणबीर को ही ध्यान में रखकर एक स्क्रिप्ट लिखी है, जिसको एक्टर ने भी पसंद किया है। हालांकि अब rajkumar hirani इस फिल्म को शुरू करना चाहते हैं, लेकिन शाहरुख खान के कारण फिल्म अभी रुकी पड़ी है। जी हाँ, दरअसल rajkumar hirani और शाहरुख खान जल्द ही एक फिल्म शुरू करने वाले हैं। जैसे ही ये खत्म होगी, rajkumar hirani रणबीर कपूर के साथ अपनी अगली फिल्म शुरू कर देंगे। जल्द ही हिरानी रणबीर के साथ अपने फिल्म का ऑफिशियल अनाउंसमेंट फैंस के सामने करेंगे। बताया जा रहा है कि ये फिल्म पीके का सीक्वल ना होकर कुछ और ही बड़ी स्टोरी हो सकती है। इसके साथ ही साफ हो गया है कि फैंस को एक बार फिर से एक हिट फिल्म देखने को मिलने वाली है। वहीं रणबीर के फैंस इस खबर को सुनने के बाद काफी खुश हैं। फैंस को उम्मीद है कि एक बार फिर से रणबीर और हिरानी कुछ नया फैंस के सामने पेश करेंगे। वेल फिलहाल इस खबर पर आप हमें बताइए अपनी राय। साथ ही बताएं कि रणबीर के इस अपकमिंग फिल्म के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं। पोस्ट करिए अपने comments. Also do like, follow and subscribe to Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube.